नमस्कार, आप देख रहे हैं Hindustan cb news और मैं हूं आपके साथ चोप सिंह सक्सेना और बात करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर। ताजमहल में सीपीआर देकर एक मासूम बच्ची की डॉक्टर ने बचाई जान। जी हां दोस्तों, ताजमहल में माता पिता के साथ सोमवार को आई दो साल की बच्ची की अचानक तबीयत बिगड़ गई। उसके शरीर में हलचल बंद हो गई। ताज की सुरक्षा में तैनात सीआईएसएफ के जवानों ने बच्ची की ताज की डिस्पेंसरी में भेजा। वहां पर डॉक्टर ने बच्ची को सीपीआर दिया और उसके बाद उसकी तबीयत में सुधार आया। बताया गया है कि कर्नाटक के बेलगाम से आए दंपति अपनी दो साल की बेटी आयजा के साथ ताजमहल घूमने आए थे। ताजमहल घूमने के दौरान बच्ची अपने माता पिता से अलग हो गई। ऐसे में बच्ची रोने लगी और रोते रोते उसकी तबीयत अचानक बिगड़ गई। वो बेहोश हो गई और उसके शरीर में हलचल होना बंद हो गया। तभी सीआईएसएफ के जवानों ने उसे डिस्पेंसरी भेज दिया। बताया गया है वहां मौजूद डॉक्टर रिंकू बघेल ने कोडियो यानी कि सीपीआर दिया, जिसकी हालत में सुधार आ गया। उसके बाद तत्काल एम्बुलेंस से शांति मांगलिक अस्पताल में भेजा गया, जहां बच्ची की हालत में सुधार आ गया। डॉक्टरों का मानना है कि संभवतः हैपोक्सिया के कारण बच्ची बेसुध हो गई थी। अक्सर ज्यादा रोने पर मस्तिष्क तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचती, तब ऐसी हालत हो जाती है और डॉक्टर की तत्परता से और समझदारी से बच्ची की जान बच गई है। जबरदस्त उमस और गर्मी के कारण ताजमहल में मुंबई से आई पर्यटक समीर शेख और राजस्थान के घीसा लाल की भी तबीयत बिगड़ गई थी। समीर शेख को सांस की बीमारी थी, जिससे वह उमस के कारण पसीने से तरबतर हो गए थे। ज्यादा चलने के कारण वह हांफने लगे और गिर गए। ताज की डिस्पेंसरी में उन्हें भी प्राथमिक उपचार दिया गया। डॉक्टर रिंकू बघेल के द्वारा इस प्रकार के प्रयास से जब बच्ची की जान बची तो देखिए चारों लंग उसकी किस प्रकार सराहना हो रही है। हर कोई डॉक्टर रिंकू बघेल को देखिए किस प्रकार दुआएं देते नजर आ रहे हैं और उनकी हर ओर चर्चा होती भी नजर आ रही है। बताया जा रहा है बच्चे को सीपीआर कैसे दिया जाता है। बच्चे को पीठ के बल सीधा लेटा दें और उसके पास घुटने के बल बैठे। बच्चे को सीपीआर देने के लिए दो उंगलियों का इस्तेमाल अवश्य करें। चेस्ट यानी कि छाती पर थोड़ा-थोड़ा प्रेशर दें, एक से दो या दो इंच तक ही प्रेशर डालें। याद रखें बच्चे को जल्दी से जल्दी अस्पताल भी पहुंचाएं। इस प्रकार आपने देखा किस प्रकार रिंकू बघेल ने एक मासूम बच्ची की जान बचाई है। और इसी के साथ जुड़े रहें आप हमारे साथ और देखते रहें Hindustan cb news.